हेलो स्टुडेंट्स और कैसे हैं आप देखें आज का यह जो वीडियो है उसमें लेक्चर 25 क्लास 12 से रेलेटिड है और आज का इस वीडियो में जो टॉपिक है आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ inverse trigonometric functions होते हैं उनका differentiation जब हम करते हैं तो यह कुछ trigonometric formula यूज के जाते हैं यह जो आपने 11 क्लास में पढ़े हैं यह जो trigonometric जो कुछ formula है उनका हम यूज करते हैं इनका यूज करना ही trigonometric transformation कहलाता है तो यह सब कुछ system कहां apply होता है जब function inverse trigonometric functions रहते हैं ठीक है ना अधिकतर उनहीं में इनका इस्तेमाल होता है functions inverse trigonometric functions का जब हम differentiation करेंगे तो हम इन formula के इस्तेमाल करने से उस question को easy तरीके से कर सकते हैं इसी को हम trigonometric transformation कहते हैं ठीक है तो देखे जैसे यह मैंने कुछ formula यह सब 11th class के हैं और यह जैसे आप यह जो formula दे रखे हैं यह सब half angle वाले हैं यह आपने 11th में पढ़े होंगे जैसे के 2x का यह क्या हो रहा है यहां पर x हो रहा है sin 2x का 2 sin x cos x ऐसे यह cos 2x का यहां x हो रहा है 2x में convert हो रहा है तो यह सब half angle वाले हैं ठीक अच्छा यह वाले formula यह यह यहां पर 3x यह 3x वाला pattern है 3x जो है वो x में convert हो रहा है तो इनका भी इस्तेमाल होता है और यह कुछ आपका sin inverse x plus cos inverse x is equal pi by 2 tan inverse x plus cot inverse x is equal pi by 2 यह type का pattern यह भी कभी कभी योज हो सकता है ठीक है अच्छा इनका इस्तेमाल होगा और उसके बाद यह कुछ some important substitutions है यह क्या होगा जैसे questions में जो question दे रखा होगा उसमें expression इस टाइप का है जब दोनों ही positive है ठीक है ना तो हम उस variable x की जगह पर x is equal a tan theta या x is equal a cot theta substitute करेंगे इस टाइप का expression जब दोनों ही positive term होगे और जब constant positive है variable negative है तो x is equal a sin theta और x is equal a cos theta पूट किया जाएगा और जब इसका just opposite है variable positive है और constant negative है तो x is equal a cos theta या x is equal a sec theta पूट किया जाएगा यह ऐसा बिलकुल fix है यह fix है इस टाइप के expression में यह पूट किया जाएगा ऐसा expression है तो इसको इसमें यह पूट करेंगे यह संटिटूट्या और ऐसा एक्स्प्रेशन है तो aasa substitution होगा यह बिलकुल fix है क्योंकि ऐसा आभ जो यह expression है पहले वाला है तो उसमें इस second वाले को नहीं कर सकते क्यों क्योंकि second वाले को करने से कोई trigonometrical formula नहीं बनेगा ऐसा एसा expression जब दौर पॉजिटिव है तो इसी को पुट करने से कोई identity में convert होता है और कुछ नहीं है जैसे मैं इसको देखता हूं अच्छा पहले इसको देख लीजिए और जब मानलो इस टैप एक्स्क्रेशन है रूट में a-x a plus x या a-x a-x तो यह विल्कुलत एसा यह पुट करना उसमें यह substitute करना और यह expression एसा तो इसमें यह पूट करना है अब मैं यह समझाना चाहरा हूं जब जानों ही positive है तो एसा ही क्यों पुट किया जाथा है देखे जारा मानलो जैसे के यह a square plus x square है तो इसमें मैंने x is equal a 10 theta put किया देखे जारा तो देखे जारा तो a square plus a square इसमें put कराओं में इसको यह put किया हमने x is equal a 10 theta इस expression में तो आपका x की जगए पर यह square है तो a square और 10 square theta a square common आया क्या बच्या आपका 1 plus 10 square theta एक identity बन गई तो a square is equal हम इसको क्या लेख सकते हैं सैक square theta यह ऐसे सैक square theta में convert हो गया तो जब दोनों positive होंगे तो 10 put करने से ही identity create होगी यह ध्यान रखना है अब मानलो मैं इस में इस expression में मैं मानलो यह second वाला put कर दूँ तो identity यह नहीं बनेगे मैं मानलो इसी में a square plus x square यह expression है इसमें मैंने x is equal a sin theta पूट किया देखना जारा तो a square plus a square और sin sin square theta तो a square common आया 1 plus sin square theta 1 plus sin square theta कोई formula नहीं है 1 minus sin square theta formula होता है क्या तो यह इसमें कोई change नहीं होगा 1 plus sin square theta नहीं होता होता क्या है तो जब positive हैं दोनों तो 10 या cot cot में चलाएगा 1 plus cot square theta is equal आपका cos square theta हो जाएगा ठीक है न तो यह ध्यान लखना है मैं यहां इस expression में दोनों positive होने साइन नहीं पूट करूँगा यहां कोई identity नहीं बनी इसलिए यह काम खराब हो जागा यहां पर आगे और मैं आगर माइनस है तो माइनस होने पर जैसे यह वाला case है तो यहां पर जैसे a square minus x square यहां x is equal a sine theta यहां पूट करूँगा तो देखो a square minus a square or sine square theta a square common आया 1 minus sine square theta 1 minus sine square theta एक identity है 1 minus sine square theta is equal cos square theta तो देखो यह इसको हमने easy form में और क्या लिख सकते है a square और cos square theta यह ऐसे हो गया इतना इसमें हमने इसको simple इतना कर दिया किस से इस identity की help से तो जब ऐसा एक positive है और यह आपका constant positive और variable negative है तो हम यह विल्कुल fix है इस ही को put करेंगे तब ही identity create होगी और इसका just स्टूल्टा है कि x square minus a square है यह वाला है तो इसमें x is x is equal a cos theta cos theta पूट किया जाएगा तब वो identity बनेगी ठीक है और यह यह एक arbitrary constant है यह की जगह पर कोई numerical भी हो सकता है ठीक है जैसे x यहां पर मालो यह a square और x square है इसकी जगह पर कुछ numerical भी हो सकता है numerical value भी हो सकती है क्या हो सकता है यह जगह 2 square minus x square एसा कुछ expression है तो हम यहां एक ही जगए पर क्या हो गया आपका 2 हो गया यह तो अब यहां एक ही जगए पर 2, 3, 4 कुछ भी हो सकता है कोई numerical value हो सकती है तो जो 2 है तो हम फिर यहां put करेंगे तो x is equal 2 sin theta यह put करेंगे ठीक है और किसी other variable में put करेंगे यह ध्यान रखना है यह variable क्या है x है तो x variable को हमने theta variable में put किया एक mediator एक variable हैगा उसको simplest form में करने के लिए ठीक है न हम ऐसा नहीं करेंगे आपका 2 sin x यह नहीं हो सकता यह ध्यान रखना है x is equal theta ठीक है न वाई अगर है y is equal आपका 2 sin theta यह variable और यह variable दोनों same नहीं रहेंगे यह नहीं करेंगे यह कैस ऐसा नहीं होगा ठीक है न किसी other variable में put करना उसको ठीक है चलिए अब मैं जैसे कुछ questions ले रहा हूं इसी से related और यह जो मैंने क्या बता अभी सबसे पहले यह बता है कि यह सारे formula half angle वाले यह 3 3 को x में convert 3x को x में convert करना या आपका यह 2x 2x को x में convert करना यह 2x 2x को x में convert हो रहा है यह हो रहा है ठीक है ना 2x x में convert हो रहा है यह 3x x में convert हो रहा है ठीक है यह formula यह सारे substitutions केवल और केवल inverse trigonometric जो functions है उन्हीं में यह सब apply किये जाते है ठीक है और उसी को हम trigonometrical transformation कहते हैं उसके बाद यह application इनका होता है उसके बाद में वो जो function है कुछ नहीं करना बस होता क्या है कि कोई inverse trigonometric function दे रखा है कोई inverse trigonometric function दे रखा है उसमें यह substitution या यह formula हम उसमें लगाएंगे लगाने के बाद उस function को हम simplest form में change कर देंगे बस यह तरीका है मैं oral ही समझा रहा हो इसको कोई function दे रखा है inverse trigonometric function दे रखा है और उनमें हम यह transformation यह formula यह formula देखेंगे हम कौन सा लगएगा और उसका करने पर वह एक easiest form में change हो जाएगा और change होने के बाद में हम उसका differentiation कर देंगे बस यह है और कुछ नहीं है जैसे मैं आप कुछ questions लेकर करके ही समझ में आएगा जैसे मैंने question लिया कि sign differentiation differentiate differentiate following functions following inverse trigonometrical functions ठीक function शौर्ट में एफ लिग दिया जैसे question मैंने यह question को यहां लिख दीजिए यह तो एक मैंने heading डाल दिया question जैसे मैंने फर्स्ट लिया कि sign inverse bracket आपका 3x इसमें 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 निकालने के लिए तो हम पहले अब इसमें डायरक्ट हम इसका differentiation नहीं करेंगे डायरक्ट डिफ्रेंशेशन करने से chain rule लग जाएगा ऐसे भी हो जाएगा लेकिन वह बहुत ही टफ एक यहां एक्स की जगह पर पुट करेंगे और इस function को आप वाई मान लो पहले वाई इस इक्वल आपका sign inverse 3x-4 xq यह मान लिया हमने वाई इस इक्वल अब उसमें पुट कर दो पुट x is equal a x is equal sin theta क्या बता था मैंने जो variable x है उसको किसी other variable mediator जो easiest formula लाने के लिए है और कुछ नहीं है इसका use x is equal हमने sin theta, theta variable में इसको put कर दिये है आपर तो देखो ज़रा क्या हो गया y is equal sin inverse यह 3 or sin theta minus 4 sin q theta अब देखें यह जो expression है यहाँ देखें अब ज़रा क्या यह इस formula से match नहीं कर रहा 3 sin x minus 4 sin q x यहाँ x है यहाँ theta है क्योंग यह x था ना तो इसलिए हमने theta में कर दिया तो बस कुछ नहीं यह पूरा expression 3 sin x minus 4 sin q x ठीक है यह वाला expression यह पूरा किसके equal होता है sin 3 x के तो यह पूरा किसके equal हो जाएगा sin inverse और आपका sin और 3 और theta के यह यहाँ पूरा sin 3 x में है 3 sin x minus 4 sin q x तो sin 3 x और यहाँ पर theta यहाँ theta रख दूंगा तो sin 3 sin theta minus 4 sin q theta is equal sin 3 theta के हो जाएगा तो जबरी 3 theta के हो जाएगा अब एक formula और भी है उसे भी note कर लें सबी के लिए जब को sin inverse और sin theta यह इस इक्वल आपका यह इन फॉर्मूलों को भी यह भी लगते हैं sin inverse sin theta is equal आपका theta के होता है cos inverse cos theta is equal theta के होता है tan inverse tan theta is equal theta के होता है sin यहाँ पर रहे इन्वर्स में और इसका जो एंगल है वह भी साइन में हो cos inverse और इस cos inverse का जो एंगल है वह भी cos में हो tan inverse और यह tan theta tan qat यह नहीं चलेगा tan qat है तो उसको 10 10 में बदलना पड़ेगा यह cos or sin है तो दोनों को sin sin में यह cos cos में बदलना पड़ेगा और यह अंदर करना पड़ेगा जो बाहर है उसी हमें इसमें डंदर करना पड़ेगा सेम होगा तो यह ठीटा यह ठीटा यह ठीटा तो देखेंगा इससे मैचिंग करें sin inverse sin 3 theta, यह क्या हो जागा? sin inverse sin theta is equal to theta, sin inverse sin 3 theta is equal to 3 theta, क्यों हो गया? यह easiest form में ऐसा आज़े है, निकल के, अच्छा, अब देखे, ज़रा हमने जो put किया था, यहाँ check करना जा रहा, x is equal sin theta, put किया था, तो this implies theta is equal क्या हो जागा, यहाँ से sin inverse x, यह लिख सकते हैं, तो यहाँ से theta की value भी निकालना है, जो put करना है, उसी से inverse में theta की value निकालना है, theta तो एक simplest form में करने के लिए variable यूज किया गया है, और कुछ नहीं है, इसका काम, हमें answer किसमें लाना है, original variable, original variable क्या है हमारा? x, तो इसलिए हम इसको x में convert करेंगे, तो 3 और theta, theta की जागे पर में क्या लिख दूँगा, sine inverse x, यह लिख दूँगा, तो y is equal, अभी हमने इस question को एक easiest form में transfer कर दिया, इन formula के जरिये, यह जो formula, इस formula के जरिये, हमने इसमें put किया, put के करने बाद में, यह इस type से निकल के, एक easiest form में, यह जो question था, एक easiest form में आ गया, ठीक है, transformation से, यह इसका use है, और यह कहां use होता है, inverse trigonometric functions में use होगा, यह भी जहान लखने हैं, ठीक है, यह सारे के सारे formula, अब बस यह easiest form में होगे, अब इसका differentiation कर दो, तो पहले हमें यह formula लगाने, differentiation पहले नहीं करना, पहले यह formula लगाने हैं, उसके बाद, formula लगाने से, easiest form में आएगा, और उसके बाद, फिर हम इसका differentiation करेंगे, ठीक है, अब जेखो जादा इसका differentiation, क्या हो जाएगा, अब में इसको, यह यहां से जोखो मिटाई जेता हूँ, ठीक है, यहां से यह इसना ही मिटाई जेते हैं, तो यह आगया, आपका यह easiest form में, यह क्या बन गया, y is equals 3, 3 sin inverse x, अब differentiating with respect, with respect to x, dy y dx is equal, 3 constant बाहर आजाएगा, d and dx, sin inverse x, यह तो standard form है, इसका power and coefficient 1 है, इसका क्या होता था, यह मैं पहले भी लिख चुका हूँ, 3 into 1 upon root 1 minus x square, यह आपका answer आगया, इतना करना है, तो यह easiest form में answer आया है, आपका, sorry, और अगर मैं इसे direct करूँ, बिना इसके transformation के, बिना इसके, यह इन्वर्स, यह जो formula है, sin 3x यह cost यह इन formula का बिना यूज करें, अगर मैं इसे करूँ, बिना इस transformation के, अगर हम इसको question को करें, तो यह answer इतना easiest form में नहीं आएगा यह, देखो यह रहा, मैं करके आपको बता रहा हूँ, क्या आ रहा है, क्या आ रहा है, यह मैं इसको change rule से होगा, तो देखो dy y dx is equal dndx, sin inverse 3x minus 4xq, तो देखो change rule लगेगा यहाँ पर, standard form क्या है, यह है, इसका standard form तो यह है, ठीक है न, लेकिन यहाँ x की जगहे पर, यह पूरा replace हो रहा है, तो इसका differentiation और होगा, तो क्या हो जागा यह आपका यह 1 upon में root, 1 minus x square, तो x square की जगहे पर यह, 1 minus 3x minus 4xq, और इस पूर एका square into, फिर dndx, यह replace हो रहा होगा, 3x minus 4xq, ठीक है, यह होगा, अब इसका मैं यहाँ differentiation करूँगा, तो देखो यह क्या हो जागा, यह कितना लेंदी हो रहा है, और फिर भी इस form में, लाने में, इस type से इतना simplest form में नहीं आएगा, इस से बहुत easy तरीके से, आंसर simplest form में आगया, तो इसलिए हम direct इसका, बाई chain rule नहीं करेंगे, हम इनमें, इस type के जो questions रहेंगे, यह inverse वाले, उसमें हम substitutions, यह substitutions यह formulae यूज करते हैं, इसको हम, ट्रांस्फोर्मेशन, ट्रांस्फोर्मेशन से हम differentiation करना, बोलते हैं इसको, ठीक है, तो यह कहा होगा, इसका whole square खोलना पड़ागा, यह क्या आपका है, इसका whole square है, पूरा, whole square खोलूँगा, फिर उसके बाद में one minus, और फिर वो भी easiest format नहीं आएगा, तो यह है, और कुस नहीं है, और जैसे मैं questions ले रहा हूँ आपका, जैसे, मैं लेना चाहरा हूँ, साइन, मैं ले रहा हूँ, अपका 10 inverse, एक 10 inverse का ले लेते हैं, 10 inverse 3x minus xq upon 1 minus 3x square, ऐसा expression है, ठीकर, यह दिया रखा है, तो differentiating, अब इसको भी differentiate करना है, with respect to x, पहले differentiate महीं करना है, मैंने का बता है, सबसे पहले इधर देखे जाए, तो मैं इसमें, put, इसको y is equal मान लीजी, ठीक है ना, put, x is equal, जो भी यह variable है, x is equal, tan theta, अधर कोई, mediator, जो easily solve करने के लिए, यह theta यूज किया रहता है, x is equal to 10, x नहीं रखना है, ठीक है, यह दियान रखना, x is equal to 10, theta किसी अधर variable में, ज़र पूट करना, और answer किसमें नकालना है, x में नकालना है, इस theta का यूज तो केवल, इसको simplify करने के लिए है, ठीक है, तो y is equal, आप़र 10, inverse, 3, 10 theta, minus, 10, q theta, अपोन, 1 minus 3, 10, square theta, देखे ज़रा, यह जो expression अब बना, इसको put करने से, यह कहीं दिख रखा है, कहीं दिखो, यहां दिख रहा है, 10 x, 3, 10, यह x है यहां, theta है, बस यह इतना अंतर है, 3, 10 x, minus, 10 q x, अब फोन में, 1 minus 3, 10 square x, is equal, 10, 10 3 x, तो यह क्या हो जागा, 10 3, 3 theta क्या हो जागा, क्या हो जागा, यह y is equal, आपका 10 inverse, मैं क्या लिख दूँ है, यह x है, तो यह 10 3 x क्या हो जाएगा, यह थीटा है, तो यह 10 3 theta क्या हो जाएगा, यह, ऐसा हो, अब ही मैंने फोर्मूला दिखाता, यह क्या, 10 inverse, 10 theta, is equal theta होता है, तो यह 10 inverse, 10 3 theta, is equal, यह क्या जाएगा, 3 theta क्या हो जाएगा, क्या निकल क्या आगा यह, 3 theta, इस फोर्मूले से, ठीक, और जो हमने पूट किया है, x is equal to 10 theta, तो यहां से, theta की value क्या जाएगी, 10 inverse x आजाएगा, इसको यहां रखो, तो देखो, y is equal 3 theta तो चली रहा है, अब theta यह, जो theta की जाएगा पर, यह value रखिये, तो y is equal 3, और 10 inverse x, कितना इसी हो गया, अब इसके बाद, हम differentiate with respect to x, अब differentiation करना है, तो differentiating, with respect to x, तो देखो जाएगा, तो dy y dx is equal 3, और d and dx, और 10 inverse x, यह आगया, और 10 inverse x, यह standard form है, इसका तो हमने पहले list, कही बाद लिख दी है, यहां पर वीडियो पहले, इसका क्या होता है, derivative, 3 into 1 upon 1 plus x square, यह आगया answer, ठीके, यह आपकर answer आगया, ठीका उपर, इसको हम यह से भी लिख सकते हैं, कि answer को 3 upon में, 1 plus 10, 1 plus x square, यह answer आगया, ठीका उपर multiply करें, इसे है, बनको अठागया, 3 रखते हैं, यह अजया रखते हैं, यह अजया है, इसे हो जाते हैं, और जैसे, जैसे अब मैं और question लेता हूँ देखे यह लिया मैंने 10 लिया 10 inverse एक और लिया question 1-cos x upon sin x sin x यह लिया ठीक 1-cos x upon sin x इस टाइप का यह question है कोई y is equal इसको मान लिजी ठीक है अभी क्या चला था अभी जो मैंने questions लिए वहाँ x variable था यहां एक अंदर जो 10 inverse और यह पूरा trigonometrical रेशो हो गई ठीक है उसके अंदर angle में x है ठीक है तो यहां x equal न मानके हम इसमें cos और sin के जो half angle वाले formula है जरा उनको लगा के देखें तो इसको मैं ऐसा कर सकता हूं क्या y is equal 10 inverse 1 minus cos का जो formula है cos के भी कई formula है यह वाला लगा दो आपका यह formula लगाना जा रहा और इससे 1 cancel हो one cancel किससे होगा इसको लगाऊंगा तो देखें यह minus sign है न तो यह minus 1 और plus 2 sin square ठीक है यह वाला लगेगा इसमें देखेंगे रहा तो यह minus 1 और plus 2 sin square और x y 2 जब यहां 2x है तो यह x है और जब यहां x होगा तो यहां x y 2 हो जाएगा हाफ एंगल तो यहां x था xy 2 होगा अपॉन में यहां भी sin 2x तो 2 sin x cos x और जब यह sin x तो यह 2 sin xy 2 cos xy 2 2 sin xy 2 और cos xy 2 ऐसा हो जाएगा 1 से 1 cancel हुआ इस 2 से यह 2 cancel हुआ और इस sin xy 2 से 1 sin xy 2 बचाएगा sin xy 2 y is equal 10 inverse क्या बचा sin xy 2 अपॉन में cos xy 2 क्या हुआ आपका 10 inverse जो जाएगा 10 xy 2 y is equal ठीक फिर वही फॉर्मूल आ गया इसका क्या result निकला है xy 2 यहाँ variable बीच में middle term जब x के बचाएगा वहाँ उस टाइप से पूट करिए पूरा एक रेशो पूट कर दो आप पर variable के साथ यहाँ variable other variable की आभिशेक्त ही नहीं हुई डायरेक्ट x variable जो था उसी में answer original variable में ऐसा यहां तक आ गया कितना simplest हो गया यह देखेए यह function आ गया जो इंवर्स trigonometric function जो था यह जो इंवर्स trigonometric function इतना बड़ा था यह solve होके ऐसा हो गया किस के जरिए इस formula के जरिए इस formula के जरिए ठीक है यह transformation कहलाता है इसी को हम trigonmetical transformation कहते हैं अभ इ marginon इसका differentiation ठीक है बह creatures पहले इनका use करना है और question क्या रहेगा inverse trigonometric functions में करना उन히 में उनी के लिए है यह उनीमे यह लगते है logging ओना इसके बाद differentiate करना है इनको लगाने से easiest form question आजाएगा और इसके बाद इसा हो जागा तो क्या बोला मैंने सबसे पहले क्वेश्चन को सबसे पहले इजिएस्ट फॉर्म में लाना है ठीक है ना सबसे पहले जो पहले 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 फॉर्मूल नहीं लगाना है या सबसे नहीं लहीं पहले इंका second number, differentiation का, ठीक है, आगे, next, जैसे, question जैसे, differentiate 10 inverse, 10 inverse, और, रोट में, 1 प्लस x, square और प्लस x, ऐसा कुछ expression है, y is equal मानलो इसको, ठीक, जब अभी तक मैंने इन में से, यह जो फॉर्मूल है, इनका, यहां भी यूज हुआ है, यहां भी यूज हुआ है, अब जब में कुछ, यहां इधर से लिया है, जब यह, कुछ important substitution, कुछ यहां, इनका भी यूज होता है, तो देखें जब रहा, यह question इसी से match कर रहा है, तो देखो, यहां जो expression जो दे रखा है, यह वाला, root के अंदर जो दे रखा है, वो इस से match कर रहा है, इस expression से, क्या मैं इसको ऐसा नहीं लिख सकता है, क्या रूट, 1 को 1 का square, प्लस x square, और बिल्कु sign, इस root के अंदर जो expression है, वो इस से match नहीं कर रहा है, बिल्कुल match कर रहा है, दोनों ही positive है, और a की जगए पर 1 है, a square, यहां 1 का square, 1 को 1 का square रख सकते हैं, तो यहां हम, इस type से जब expression है, तो क्या, यहां हम x की जगए पर यह substitution नहीं कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, देखे ज़ जाएगा, तो y is equal 10 inverse, यहां में क्या put करूँगा, x is equal a, a की जगए पर यहां क्या है, यह क्या आपका, expression क्या आपका, 1 plus x square है, तो 1 को square 1, तो a is equal 1 है, तो यहां में जा 1 रख होगा, तो 1 खतम हो जागा, तो x is equal 10 theta, हो जाएगा, तो यहां क्या put किया जागा, यहां पर, put, देखे न, यहां ही लिख दो इसको, क्या put करूँगा यहां पर, put, यहां लिख दो, put, x is equal 10 theta, तो 1 into 10 theta, 1 लिखने की कोई आभी शक्ता नहीं हो, यह की जगए पर यहां 1 है, ठीक है न, इससे matching करना है तो, तो यह put कर यहां पर, तो देखे, root, 1 plus 10 square theta, और plus यहां पर 10, और यह theta, देख लिए, ठीक, के लिए रोगया, यह expression यहां पर, और 1 plus 10 square theta, क्या होता है, sec square theta होता है, y is equal 10 inverse, और यह आपका, 1 plus 10 square theta, root में sec square theta, और plus यह 10 is 10 theta, चली रहा है, यहां पर, यहां भी 10 रखूँगा, x तो यहां भी है न, दो जागे रखूँगा, अब root से बाहर, जब मैं लूँगा इसको, तो 10 inverse, इसको इदा ऐसे कर दो, ठीक है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, sec theta, plus 10 theta, अब sec को मैं क्या लिख सकता हूँ, 10 inverse, 1 upon में cos theta, plus sin theta upon में cos theta, ऐसा लिखाया सकता है, आगे, y is equal 10 inverse, और यह 1 plus sin theta, अपन cos theta, ऐसा लिखाया सकता है, एक, ऐसा expression हो सकता है, अच्छा, अब मैं क्या करूँगा, कि यह 1 वाला, जब 1 के साथ में अक्सर यहां आपने देखा होगा, यहां cos रहता है, और cos में ही, cos के ही जो formula है, तीनों, देखा, cos में ही 1, cos में ही यहां 1, cos के आज यहां 1, cos 2 theta is equal to 2 cos square, x minus 1, यहां भी 1, लेकिन यहां sin है, तो यह 1 जो है, यह वाला 1 जब ही cancel होगा, जब हम इसको cos में convert करेंगे, ठीक, तो मैं क्या इसको ऐसा नहीं लिख सक्ता, कि tan inverse, sin में, कोई formula ही नहीं है, sin में ही रहने दो, लेकि sin में कोई formula नहीं है, जिससे कि 1 cancel हो, sin is equal, sin 2 theta is equal to sin x, minus 2 sin x, और cos x, यहां रहता है, इसमें 1 ही नहीं है, ठीक, इसलिए cos में change कर तो, इसको कैसे करेंगे, 1 plus cos pi y 2, और minus का theta यह लिख सकता हूं में इसको, cos pi y 2 minus theta is equal sin theta, होता है, तो sin theta को हम cos pi y 2 minus theta लिख सकते हैं, अब मैं ऐसे ही same इसमें, यह sin, और यह हो जाएगा, pi y 2 minus theta, यह sin हो जाएगा, यह sin cos हो जाएगा, यह cos sin हो जाएगा, अब जड़ा cost वाला formula, यहां लगाए है, and sign वाला is here, half angle वाला, cos वाला half angle वाला जिससे 1 cancel हो, and sign का half angle वाला, यह वाला formula अब यहां पर लगाईए, तो यह कुछ cancel होगा, cancel होकर यह easiest form नहागा, क्या पुट किया था हमने पुट यहाँ पर x is equal x is equal 10 theta पुट किया था और यहां पर reverse भी निकाल दो थीटा स्थेटा इस इकल दो तो 10 inverse x यह दौनों यूज हो थे इसमें यहां पुट किया था x is equal यहाला expression first expression इसमें यहां वाला तो देखो आप इसको ज़रत देखें यह इस इक्वल मैं यहां से फिर से लिख रहा हूं इस question को यहां से फिर से शुरू हो रहा है यहां जगह नहीं थी इसलिए उपर रख दिया y is equal is 10 inverse देखें 1 plus 2 और यह cos square और इसका half हो जाएगा तो देखो यह हो जाएगा आपका पाई y 4 minus theta y 2 ऐसा हो जाएगा इसका पूरे का half करूंगा भई पाई y 2 minus theta इस पूरे का half half जो पूरे का करना है तो इसको पाई y 2 upon me 2 minus theta upon me 2 ऐसा लिख सकता हूं और यह क्या हो जाएगा पलट जाएगा आपका यह ऐसा हो जागा तो बनवाई पाई वाई 4 हो जागा ठीक है ना किलियर हो गया यह ऐसा इसली हो गया और यह आपका माइनस का वन अपोन में यही कामिया करना है पाई वाई 4 माउनस ठीटा वाई 2 कौस पाई वाई 4 माइनस ठीटा वाई 2 वाई 2 ए है यहां पका यहां पर गया अब दिखें इस वन से यह पेले लगा था वन कैंसरल टू से जखो यह कैंसरल और कौस से एक कौस के इंसे एक कॉस बचाएगा उपा तो यह आपका वराबर हो गया यह 10 inverse कॉस पाई वाई 4 माइनस थीटा वाई 2 अपाउन यहां साइन पाई वाई 4 माइनस थीटा वाई 2 ऐसा बचा है ठीक है क्लियर अच्छा आगे अब यहां से मिटाइजता हूं इसकोब में अब यह क्या हो गया आपका 10 inverse कॉस अपॉन साइन क्या होता है आपका कॉट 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 यह पाई वाई 4 माइनस थीटा वाई 2 ऐसा हो जाएगा लेकिन यह जो फॉर्मूला लगता है यहां 10 यहां कॉट है दौनों सेम होने चाहिए तो हम इसको क्या लिख सकते हैं दौनों को 10 में तभी बुल लगएगा फॉर्मूला कॉन सा 10 इनवर्स और 10 थीटा इज इकॉल थीटा जब दोनों जगए 10 10 होगा यहां 10 है यहां कॉट है तो इसको अंदर वाले को चेंज करते हैं बाहर वाले को नहीं तो तो देखो 10 इनवर्स में से 10 पाइ वाइ टो माइनस पाइ वाइफोर माइनस ठीटा वाइटव ऐसा लिख सकता हूं ठीक न ऐसा यह करली ब्रेक्ट ऐसा लगा दूँ यहां पर अंतर है या इस्मॉल ब्रेक्ट नहीं हा यह यह तो यह हो गया और यह आप देखे जा रहा तो यह 10 inverse और यह 10 पाई वाई 2 पाई वाई 2 मैनस पाई वाई 4 और प्लस का ठीटवाई 2 देखे ज़रा अब यहां देखे ज़र इसको solve करो पाई पाई वाई टू माइनस पाई वाई फोर एल्सियम फोर आ गया तो यहापका टू पाई माइनस पाई तो क्या बचा आपका पाई वाई फोर यह बचा तो इसकी जगह पर पाई वाई फोर लेख दोंगा मैं ठीक है next आगे फिरसे लेंग्दी खुड़ा सा रहे कोश्यन तो या अपका y is equal चल ला था तो y is equal आपका 10 inverse और 10 ठीक है आपका पाई वाई फोर यह पूरा पाई वाई फोर पाई वाई फोर माइनस ठीट प्लस तीटा वहीड़ू सबस्ट हो गया था साइन चैंज हो सबस्ट है अब देखे जह रहा हूं अब यह वाला फॉर्मूला थर्म इनवस्ट तेन यह पूरा अब निकल के आ गया और UVID फोर i a इसको यहां रखो, y is equal pi y 4 plus 1 y 2 into 10 inverse x, अब अब इसके बाद इसको differentiate कर दो, अब इसके बाद इसको differentiate कर दो, ठीक है न, तो differentiating with respect to x, original variable मिलाना है हमें, इसलिए हमने theta को फिर, इसमें change किया, तो dy y dx is equal d and dx, pi y 4, ठीक है न, ये एक term में अलग है, और ये term में अलग है, यहां into है, into 1 y 2 बाहर आएगा constant, and d and dx, x, और 10 inverse x हो जाएगा, तो जगर ये constant है, इसका 0 हो गया पूरा, ये पूरा constant है, तो इसका 0 हो गया, और ये standard form में है, तो इसका, ये तो 0 हो गया, और प्लस 1 y 2 हो गया, और ये आपका 1 upon में 1 plus x square हो गया, means answer आपका, ये, dy y dx is equal 1 upon में 2, 1 plus x square. ठीक है, ये आपका final answer हो गया, this is final answer, ठीक है, तो इस टाइप से है ये, inverse trigonometric functions के questions ऐसे होते हैं, ठीक है न, तो ये वीडियो आपको पसंद आया हो, आज के लिए बस इतना ही, पहली तो ये वीडियो यही फिनिस करते हैं हम इसको, ठीक है, तो ये पसंद आया है, तो इसको लाइक करिए, subscribe करिए, वेल आइकन बटन दवाना मत भूलिए,